अस्सलाम वालेकुम। Exercise 3.1 question number 6 solve करते हैं। Two numbers are in the ratio 5 ratio 8. If 7 is added to each number we get a new ratio as 4 5 4 ratio 5. Find the numbers. अब हमने क्या करना है, आ, हमने लेट करना है कि let we have two numbers x and y and they are in the ratio x ratio y. हमारे पास दो नंबर्स हम फ़र्ज़ करते हैं कि वो x है और एक y है, और इनके दरमियान जो ratio है वो क्या है, ये जो गिवन है ये वो दो नंबर्स है जिनके दरमियान हमारे पास जो ratio है, दो दो नंबर्स के दरमियान ratio क्या है, फाइव ratio एट। तो इसके मदद से हम इक्वेशन एक फाइंड करते हैं, x ओवर y हम फ्रैक्शन में लिख सकते हैं is equal to five over eight. अब हम क्या करते हैं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन एट एक्स और फाइव वाई, तो eight x is equal to five y. Let से हम एक्स की वैल्यू अलग करते हैं तो एक्स हमारे पास यहाँ पर अलग से रह जाएगा और इसके साथ जो एट है, एट है वो दूसरी साइड पे डिवाइड हो जाएगा, तो फाइव वाई ओवर एट। तो इसको हम इक्वेशन नंबर वन का नाम दे देते हैं। अब हम आते हैं कंडीशन की तरफ। अगली कंडीशन क्या हमारे पास, इस कंडीशन को देखें कि if seven is added, if seven is added to each number, each number का मतलब हमारे पास x है और y है, x में भी सेवन ऐड कर दें और y में भी सेवन ऐड कर दें, तो उसके बाद क्या है, we get a new ratio, वो न्यू ratio बन जाएगी और वो ratio किसकी इक्वल होगी, फोर ratio फाइव की इक्वल होगी। तो अब हम इस गिवन ratio में हम हर एक नंबर में सेवन ऐड करते हैं। अब हम लिखते हैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन कि हमने x में सेवन ऐड किया और y में सेवन ऐड किया तो हमारे पास न्यू ratio में बन गई और वो ratio किसकी इक्वल है, फोर, फोर ratio फाइव की इक्वल है। ये गिवन है कि अगर हम सेवन ऐड करते हैं तो नई ratio बनती है, वो नई ratio किसकी इक्वल है, फोर ratio फाइव की इक्वल है। अब हम इसको लिख सकते हैं फ्रैक्शन में x over seven over y plus seven is equal to four over five. अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव मल्टीप्लाई होगा इसके साथ, यानी five into x plus seven is equal to इस तरह से फोर मल्टीप्लाई होगा y प्लस सेवन के साथ। मल्टीप्लाई कर दे, ब्रैकेट ख़त्म कर दें तो ये आ जाएगा फाइव एक्स प्लस ये फाइव सेवन के साथ भी मल्टीप्लाई होगा थर्टी फाइव इज इक्वल टू अब फोर वाई के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर सेवन के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो फोर वाई फोर सेवन ज़ा twenty eight. Now this is equal to five x, अब फोर वाई को इधर लेके आते हैं तो माइनस फोर वाई बन जाएगा इज इक्वल टू यहाँ हमारे पास ट्वेंटी एट है और थर्टी फाइव यहाँ पर आ जाएगा तो माइनस थर्टी फाइव आ जाएगा। Now this is equal to five x minus four y is equal to, अब ये हम माइनस करते हैं तो ये आ जाता है माइनस सेवन और इसको हम इक्वेशन नंबर टू का नाम दे देते हैं। अब इक्वेशन नंबर वन में हम x की वैल्यू अलग कर चुके हैं, वो इक्वेशन नंबर टू में हम पुट करेंगे। तो put equation number one in equation number two. तो इक्वेशन नंबर वन में हम वैल्यू पुट कर देते हैं। ज़रा इक्वेशन नंबर वन देखते हैं क्या है, फाइव वाई ओवर एट, यानी x is equal to five y over eight, ये है इक्वेशन नंबर वन। ये वाली वैल्यू हम इक्वेशन नंबर टू में डालते हैं। तो यहाँ पर x है, यहाँ पर वैल्यू डाल देंगे तो five into five y over eight minus four y is equal to minus seven. तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, ये फाइव और फाइव मल्टीप्लाई हो जाएंगे, ट्वेंटी फाइव वाई ओवर ये एट नीचे वैसे ही रहेगा, minus four y is equal to minus seven. अब हमने क्या करना है कि इस एट को ख़त्म करना है। दो तरीके हैं, या तो इधर यहाँ पर एलसीएम ले लें, दूसरा तरीका यह है कि आप पूरी इक्वेशन को एट से मल्टीप्लाई करें। इसका मतलब यह है कि एट से इसको भी मल्टीप्लाई कर दें, इसको भी एट से मल्टीप्लाई कर दें और इसको भी एट से मल्टीप्लाई कर दें। तो यहाँ पर एट और एट मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ट्वेंटी फाइव वाई माइनस ये फोर और एट मल्टीप्लाई हो जाएंगे thirty two y is equal to minus ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो फिफ्टी सिक्स। अब यहाँ से इसको माइनस करेंगे तो ये आ जाता है ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव माइनस थर्टी टू, तो ये आ जाता है minus seven y is equal to minus fifty six. अब ये माइनस सेवन डिवाइड हो जाएगा दूसरी साइड में, तो y is equal to minus fifty six over minus seven, तो यहाँ पर कटिंग हो जाएगी माइनस और माइनस की, और सेवन एट ज़र फिफ्टी सिक्स, तो ये eight y is equal to eight. Put Y is equal to eight in equation number one. तो अब हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी, तो that is x is equal to five y over eight. तो अब फाइव वाई की जगह उसकी वैल्यू एट ओवर एट, यहाँ पर एट और एट की कटिंग हो जाएगी, तो x is equal to five. So solution set क्या बना? Solution सेट मीन कि हमारे पास दो आंसर रिक्वायर्ड थे, तो x is equal to five और y is equal to eight. तो यह हमारे पास फाइनल आंसर।